नमस्कार मित्रो मैं डॉक्टर रोहत बत्रा डर्मवर्ल स्किन एंड हेर क्लिनिक्स नई दिल्ली से बात कर रहा हूं आज हम बात करने वाले हैं दाद या टीनिया इंफेक्शन की या जिसको रिंग वर्म भी कहा जाता है बहुत हद तक आजकल हमने देखा है कि स्तरी पुरुष इस बिमारी से परिशान है दाद या दिनाई जिसको कहा जाता है हमारी देशी भाशा में वो अकसर ऐसी जगाओं पर होती है जहां आपको बहुत पसीना आता है और गर्मी रहते हैं और जहां हवा नहीं लगता जैसे काच में या आपके शरीर के ऐसे भाग में जहां स्किन आपस में जुड़ी रहती है जैसे आपके पाओं के बीच में उंगलियों के बीच में और आजकल तो यह देखा जा रहा है कि किसी भी भाग पर हो जाता है आपके चेहरे पर भी हो सकता है इसका बहुत बड़ा कारण ये है कि जब किसी को ऐसा एक fungal infection होता है तो वो सीधा अपने chemist के पास जाता है और वहाँ से कोई cream लेकर या कोई दवाई लेकर उसको 2-3 दिन का उपयोग करता है वो दब जाता है और आप सोचते हैं कि वो ठीक हो गया इसके कारण ये हालत है आज हिंदोस्तान में कि कश्मीर से लेके कन्या कुमारी तक गुजराच से लेके बंगाल तक हर जगा ये जो बिमारी है दाद की दिनाई की वो फैलती जा रही है और डर्मेटोलोजिस्ट भी इसको अच्छी तरीके से जल्दी ठीक करने में अपने आपको कई बार लाचार पाते हैं तो अगर आपको दिनाई है अगर आपको शरीर के भागों के उपर रिंग रिंग से बन रहे हैं तो कृपय करके एक अच्छे स्किन स्पेशलिस्ट डॉक्टर के पास जाएं ना कि अपने केमिस्ट के पास और उससे पूरा उपचार लें आजकल इसका उपचार तीन से छे हफ़ते चलता है आपके जो ये खुजली के दाद और दिनाई के दाने हैं और जो पैचिस हैं वो हफ़ते दस दिन में ठीक हो जाएंगे पट आपकी जो दवाई है वो तीन से छे हफ़ते चलनी चाहिए ताकि ये फ्यूचर में मुड़कर ना आएं और आपको और परिशानी ना दे आजकल हमने ऐसा भी देखा है अगर किसी को ये बिमारी हो जाती है और उसके दूसरे घरवालों को भी ये चीज होने का डर हमेशाँ खाया रहता है उसका कारण ये है कि अगर आप अपने कपड़े एक दूसरे से शेयर करते हैं छासकर अपने तोलिये जो की गीले रहते हैं उसको अच्छी तरह का सुकाया नहीं जाता और घर के कई सदस्य उसका उपयोग कर लेते हैं तो वो भी एक बड़ा कारण है और जो लोग जिम जाते हैं जो खेलते हैं जो ग्रहनिया पसीने में घर का काम करती हैं अगर वो अपने आपको अच्छी तरीके से नहाने के बाद स बसीने से उनको अच्छी तरीके से धोकर सूर की रोशनी में सुकाएंगे नहीं फिर पहन लेंगे तो यह विमारी और बढ़ सकती है बार बार बढ़ सकती है और आपके घर में दूसरे सदस्यों को भी हो सकती है तो अगर आप दाद दिनाई इन चीजों से परिशान है तो झाल झाल